हेलो फ्रेंड शशी शुक्रा.com किचन में आपका स्वागत है आज मैं आपको गाजर का हलवा बनाना बताने जा रही हूं इसके लिए देखे मैंने तीन किलो गाजर अच्छ से छील के दो के और ग्रेट कर ली है देड़् सो ग्राम के लगबग मैंने चीनी लिया है. 200 ग्राम मैंने खोवा लिया है, मावा जिसको बोलते हैं छोटी ञाची इसको मैं कूट लूँंगी पावडर इसका 5-6 छोटी इलाची, और एक लीटर के करीब फुल क्रीम दूद मैंने लिया है इसको दूद के साथ ही हम उसको उबालेंगे और आप ड्राइफ रूट अपने पसंद के नुसार डाल सकते हैं मेरे बच्चे ड्राइफ रूट नहीं खाते हैं इसलिए मैं ड्राइफ रूट नहीं डालूंगी तो आप ड्राइफूट अपने पसंद के नियुसार डाल सकते हैं ये देखे एक मोटे तले की कड़ाई लेंगे और इसमें मैंने एक लिटर के कड़ी उने से दूद डाल देंगे ये मैंने फुल क्रीम दूद लिया है और ये हम इसमें अपनी गाजर डाल देंगे ये डेके गाजर को हमने कड़ाई में आाप अच्छे आप बनाने है आप चाहें तो कूकर में बना सकते हैं लेकिन मैं कड़ाई में बूमटे तो बहुत अच्छा गाजर का हल्वा बनता है तो इसलिए मैं कड़ाई में बनाती हूँ अगर आपके पास कम ताइम है तो आप कूकर में बना सकते हैं यह रेखे फ्रेंड्स हमारा गाजर का हलवा भी पक रहा है हमेंसे बहुत अच्छे से पकाना है भूनते हुए अभी हमारा गाजर आदा रेडियोज हुआ है अभी यह और आधा रेडियोज हो चाएगा अभी मैंने इसमें दूत और गाजर डाला है और इलाइची डाली इलाइची पाउडर अब मैं इसमें ये चीनी डाल दूँगी, चीनी अप अबने स्घनीस फाधन उसार डाली है, जैसा आप फाधन एटा खाते हूं, वैसे इतने गाजर में मैं थीन किलो वाजर थी, इसमें मैंने 700 कुछा बाल चीनी डाला है, आप अपने स्घनीस सबस्कार डाल सकते हैं, और अ यह देखें फ्रेंड अभी हमारा हलवा पकर कर आ यह है से त से बार थांगे केसर के डाल अच्छा आगाा है उर दूर में भी-घार के ढाल सकतें और वैसे भी इसमें हम अगर डाल देंगे तो इसका कलर आ जाएगा हम इसको अच्छे से भूनते हुए पकाईगे यह देखे फ्रेंड अब हम इस स्टेज पेस में अपना खोवा या मावा जो भी है वो डाल देंगे जो भी आप बोलते हों खोवा मावा मैं थोड़ा सा बचा के रखूँगी गार्मिशिंग के लिए बाकी सारा डाल दोगा अगर आपके पास लोहे की बड़ी कढ़ाई है तो आप लोहे की कढ़ाई में बनाईए या फिर स्टील की कढ़ाई में स्टील या लोहे की जादा बेटर होती है बनने के बाद आप खाली जरूर करीजेगा अब इसको बहुत अच्छे से मूनना है अब थोड़ा ज्यादा मेहनद का काम है नी जलने लगेगा और इसको छोड़ना नहीं है अब इसको भूंते रहना अच्छे से चलाते हैं अब अब देखिए इसको हम दबा के देखेंगे जब तक पानी ऐसे अगर इसमें निकल रहा है तब तक हम इसे भूनेंगे हमें इसको बहुत अच्छे से अब भूनना है इसमें हमें टाइम लगेगा ये देखिए दबाने से ये पान पानी आ रहा है ये पानी नहीं आना चलिए हलवा बन जाने की पहचान यही है अगर पानी इसमें बिल्कुल ना रहे है ये बिल्कुल घी छोड़ देगा घुनते तब तक हमेंसे भूनना है क्योंकि हमने इसमें खोड़ा डाला रहा है तो वो घी छोड़ देगा भूनने के अबी तो अब हमें से और बुन नहीं है अच्छे से अभी देखेशंग अभी थोड़ा सा पानी यह छोड़ रहा है अभी हमें से और बुनना है 157 का अ हलुवा बनाने में पेशिंस का कॉता है क्योंकि अगर हम बहुत जल्दी कड़ते थी बातने बहु़ा बनतना अगर अ तो हम इसे अच्छे से भूनना है बस अब 10 मिनिट का काम और है कि देखे फ्रेंड अब हमारा हलवा तयार है अब मैं इसकी फ्लेटिंग करती हूं आपको प्लेटिंग करके आपको दिखाती हूं अब हमारा हलवा बिल्कुल रेड़ी है आप चाहें तो इसमें ड्राइफूट डाल सकते ही आपकी मड़ी है जो भी ड्राइफूट डालना चाहें अब मैं इसकी प्लेटिंग करती हूं यह देखी फ्रेंड इन इसको प्लेट में सजाल लिया है और उपर से मैं थोड़ा ग्र हमारा गाजर का हलवा त्यार है आपको जैसे मैंने बताया है उस विदी से बनाईए थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है लेकिन बहुत ही टेस्टी बनता है तो फ्रेंड आपको मेरी गाजर के हलवे की रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करिए शेयर करिए सब्स्राइब क कमेंट करिए मैं आपको ये वीडियो बहुत दिनों बात दे रही है इसके लिए सौरी मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई